अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइट ऑफ इंस्पिरेशन रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक मूवमेंट आप चाह रहे हैं, एक शिफ्ट आप चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। अब देखिए ये मूवमेंट शिफ्ट सबके लिए डिफर करेगी। कुछ Pisces के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, स्पेशली अगर आपके Partner लॉन्ग डिस्टेंस में हैं, दूसरी सिटी में रहते हैं, तो ट्रैवल करके उनसे मिलना चाह रहे हैं, या फिर कोई भी रीज़न हो सकता है ट्रैवल का और उससे रिलेटेड डिलेज हो रहे हैं, या you know आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज मसले हो रहे हैं, या आप कुछ चीज़ों को एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अगेन देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, कहीं you know आप किसी सिचुएशन, किसी चीज़ या इक्का दुक्का के लिए हो सकता है इस Relationship से ही आगे निकलना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं और ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, इश्यूज मसले रह रहे हैं और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी हो सकता है आप महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए हंटर का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को इस Relationship से रिलेटेड, Partner से रिलेटेड या लिटरली Partner को ही बहुत ज़्यादा आप चेज़ कर रहे थे, बहुत ज़्यादा आप you know उनको अपना गोल बना के या उस सिचुएशन, उस चीज़ को अपना गोल बना के उसके लिए एफर्ट्स कर रहे थे। और ये एफर्ट्स कुछ के लिए साइलेंट लेवल पे हो सकते हैं, कुछ के लिए इमोशनल लेवल पे हो सकते हैं, कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकते हैं। और कहीं देखिए अगेन जो आप चाह रहे हैं उस तरीके से चीज़ें नहीं हो पा रही, नहीं हो रही। और यहाँ पे स्पॉइल का कार्ड कहता है या तो इन द प्रोसेस आपसे कोई गलती हुई और आपको इस चीज़ का एहसास है, या फिर Partner की तरफ से कुछ गलतियाँ हो रही हैं, कुछ इश्यूज हो रहे हैं। और यहाँ पे द हर्मिट रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप या तो बहुत एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। अब देखिए ये अकेलेपन के भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन हर्मिट रिवर्स का कार्ड एक चीज़ तो बहुत क्लियरली कहता है कि आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप अपनी तरफ से उतना एफर्ट स्पेसिफिकली मिड जुलाई में नहीं करते हुए दिख रहे हैं। आप कहीं चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं, आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि देखिए स्टार्टिंग जुलाई में या कुछ टाइम से आप काफ़ी इम्पल्सिव हो रहे थे, काफ़ी जल्दबाजी कर रहे थे कुछ चीज़ों को लेकर, और मिड जुलाई में कहीं आपकी एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज रह सकती हैं, यानी कि आपको ऐसा लग सकता है कि नहीं, इतना इम्पल्सिव नहीं होना है, इतनी जल्दबाजी नहीं करनी है, थोड़ा सा स्पेस लो अपने लिए, थोड़ा सा समय लो, थोड़ा सा अच्छे से चीज़ों को सोचो समझो, फिर उस के हिसाब से आगे बढ़ो। एंड देखिए इसी वजह से या अदरवाइज़ कोई भी रीज़न हो सकता है। स्पॉइल का कार्ड कहता है कुछ चीज़ें ख़राब हो रही हैं, और मैंने अभी कहा या तो आपसे कोई गलती हुई जाने अनजाने आपके Partner से हुई। एंड एंड जुलाई के लिए स्वीट टॉकिंग का कार्ड कहता है कि बहुत ही प्यार मोहब्बत से बात करके आप चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, और हो सकता है इन द प्रोसेस या तो आप किसी से गाइडेंस ले रहे हैं, किसी से एडवाइस ले रहे हैं, या फिर कुछ के लिए प्रोफेशनल गाइडेंस हो सकती है, या फिर किसी तीसरे इंसान को आप इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए, या कोई भी और रीज़न हो सकता है। यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है किसी तीसरे की एनर्जीज इस Relationship में आप महसूस कर रहे हैं या फिर आ रही हैं, या फिर आप you know जानबूझ के किसी तीसरे को लाना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए रोमांटिक ट्रायंगल की बात मैं नहीं कर रही हूँ, कुछ के लिए हो सकता है रोमांटिक ट्रायंगल भी, और कुछ के लिए हो सकता है simply you know advice, guidance, counselling के लिए आप किसी से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। एंड कहीं इन द प्रोसेस आपका प्रोफेशनल फ्रंट करियर निगलेक्ट हो रहा है, या फिर you know आप फोकस करना चाह रहे हैं उस तरीके से आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है पेज ऑफ मटेरियल्स रिवर्स। तो या तो उनकी इमेच्योर एनर्जीज रह रही हैं, यानी कि आपके Partner की इमेच्योर एनर्जीज रह रही हैं। इमेच्योर एक ज़िद उनकी तरफ से रह सकती है, इमेच्योर रिजिड फिक्सेटेड वो किसी चीज़ के लिए हो सकते हैं, और इसी वजह से अच्छी खासी बनी बनाई चीज़ें बिगड़ रही हैं, या फिर आपके Partner को इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि आपकी या उनकी इमेच्योरिटी की वजह से अच्छी खासी बनी बनाई चीज़ें बिगड़ी। और यहाँ पे ऑब्स्टिकल्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी एक ऑब्स्टिकल्स, अड़चने वो महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये ऑब्स्टिकल्स, अड़चने सब Pisces और उनके Partner के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए रिलीजन की वजह से हो सकता है, कुछ के लिए सोसाइटी, कुछ के लिए फैमिली की वजह से हो सकता है, कुछ के लिए अपने नेगेटिव थॉट प्रोसेस, अपने नेगेटिव बिलीफ सिस्टम की वजह से हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे ऑब्स्टिकल्स का आपके Partner के लिए कोई भी रीज़न रह सकता है, लेकिन मन ही मन उनको लग रहा है कि भाई बड़ा मुश्किल है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जो चीज़ें you know मुश्किल हो रही हैं या फिर जो इश्यूज प्रॉब्लम्स हैं वो उन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एंड इसीलिए यहाँ पे फाइव ऑफ वॉइसेस का कार्ड कहता है कि एक अनफेयर एनर्जीज या तो वो महसूस कर रहे हैं या फिर इस Relationship से रिलेटेड अपने तरफ से एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए हो सकता है कि उनका रिलीजन इतना सपोर्ट ना कर रहा हो, फैमिली मेम्बर्स या पेरेंट्स इतना सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि भाई उनको यानी कि आपके Partner को इस Relationship में आगे नहीं जाना चाहिए। अगेन जो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, या फिर उनको ऐसे लग रहा है कि भाई उन्होंने बहुत ज़्यादा इस Relationship को दे दिया, कहीं अपना प्रोफेशनल फ्रंट भी निगलेक्ट किया। फिर से कहूँगी कि जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आए, आ रही हैं मैं कह रही हूँ, आपके Partner एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। उनको लग रहा है या तो सिचुएशन की तरफ से एक you know manipulative energies हैं या आप मैनिपुलेट कर रहे हैं उनको, और अगेन कोई भी रीज़न हो सकता है। डीपर लेवल के लिए हॉट डॉग एपेटाइट का कार्ड कहता है बहुत आपके लिए एक लव, लव से भी ज़्यादा एक क्रेविंग, एक you know desire, चाह महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पे फ्रिजाइल का कार्ड कहता है कि एंड जुलाई में या जुलाई मंथ में बहुत वीक, बहुत वल्नरेबल वो महसूस कर सकते हैं। उनको ऐसे लग सकता है कि भाई अगेन इमोशनली बहुत वीक हो गए हैं, उनके अंदर उतना स्ट्रेंथ, उतना स्टैमिना नहीं है कि वो चीज़ों को बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली फेस करें, डील करें। और यहाँ पे देखिए फाइव ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है कि छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले सरफेस लेवल के लिए उनकी तरफ से अब उनका पर्सनल फ्रंट भी एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से Relationship में छोटे-मोटे इश्यूज, मसले वो महसूस कर रहे हैं, या फिर जैसे मैंने अभी बताया उनके पेरेंट्स इतना नहीं इस Relationship को अप्रूव कर रहे हैं, सोसाइटी, रिलीजन या उनका ही बिलीफ सिस्टम किसी चीज़ को लेकर है, उसकी वजह से you know इस Relationship को हंड्रेड परसेंट नहीं अप्रूव कर पा रहे हैं वो। अगेन कोई भी रीज़न हो सकता है, छोटे-मोटे you know issues, मसले रह रहे हैं, और हो सकता है कि एक आर्ग्यूमेंटेटिव सी एनर्जीज है, यानी कि थोड़ा एक आर्ग्यूमेंट वो ज़्यादा कर रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन उनके आपके साथ ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, और ये सब चीज़ें फिर से कहूँगी उनको बहुत वीक बना रहे हैं। यानी कि एंड जुलाई में मुझे नहीं दिख रहा है, या इनफैक्ट कहूँगी जुलाई मंथ में ही जो भी इश्यूज़ हैं उनको अपफ्रंट होके नहीं डील कर पा रहे हैं, उतना हिम्मत, उतना स्ट्रेंथ, उतना स्टैमिना नहीं उनको लग रहा है कि उनके अंदर है चीज़ों को डील करने के लिए।
अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे जुलाई मंथ के लिए सबसे पहले कार्ड्स हैं internal suffering, addiction and the hangman. और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि एक स्टक एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर सकते हैं। हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने पीछे या फिर you know जुलाई मंथ में, जुलाई स्टार्टिंग में इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत सेक्रीफाइसेस करे, बहुत एडजस्टमेंट्स करें, बहुत कॉम्प्रोमाइजेस करे और कहीं इंटरनल सफरिंग एडिक्शन का कार्ड कहता है कि परेशान हो रहे हैं, कहीं you know बहुत एक हैप्पी जॉयफुल पीसफुल एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि बहुत गंदी वाली एडिक्शन पड़ गई है Partner की और चाह के भी उनसे दूर नहीं हो पा रहे हैं, या फिर इतनी इमोशनल मेंटल डिपेंडेंसी हो गई है कि उनके अलावा किसी और चीज़ में मन नहीं लगता है, किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पाते हैं। और ये चीज़ भी हो सकता है बहुत बॉदर कर रही हो Pisces आपको या आपके Partner को। और देखिए कहीं मुझे लगता है दोनों को ही कर रही है, क्योंकि आपके लिए हर्मिट रिवर्स का कार्ड एक अकेलेपन की बात करता है और नाइट ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहीं एंग्शियस रेस्टलेस एनर्जीज की बात करता है। उनके लिए फाइव ऑफ वॉइसेस का कार्ड कहीं you know unfair energies manipulation की बात करता है। तो दोनों की ही तरफ से ये कहीं मन ही मन एक यू नो रेस्टलेसनेस, एंग्जाइटी या फिर किसी भी लेवल पे एक परेशानी रहती हुई दिख रही है। और फिर से कहूँगी कहीं इसको सॉल्व करने के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, कहीं पॉज लेते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे फोर ऑफ कप्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि बहुत एक बोर्डम रहता हुआ दिख रहा है, एक मोनोटनस एनर्जीज हैं। हो सकता है कि एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म भी मिसिंग है, कहीं सब चीज़ें आसपास ठीक ठाक हैं लेकिन किसी भी चीज़ को अच्छे से एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, अच्छे से फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पर यूजुअल सस्पेक्ट्स द गैंग का कार्ड कहता है कुछ Pisces या फिर उनके Partner को ऐसा लग सकता है कि आपके पीछे से लोग ग्रुप्स बना के आपके बारे में बात कर रहे हैं, या फिर एक आपका ये डर है कि कहीं लोग आपके बारे में उल्टा सीधा ना बोलें या लोग आप लोगों को लेकर कुछ नेगेटिव ना कहें, और लोगों के डर से भी या लोगों की वजह से भी एक इमोशनली लो आप लोग महसूस करते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक मोटिवेशन, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग है। तो देखिए फिर से कहूँगी the gang and usual suspects के कार्ड कहते हैं कि आपके पीछे से लोग क्या कहेंगे इसके बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं। स्पेशली अगर आप सोशल मीडिया में बहुत एक्टिव हैं, आपकी बहुत फ़ैन फॉलोइंग है, तो कहीं फैंस आपके लिए कुछ उल्टा सीधा ना बोलें या अदरवाइज़ भी अगेन लोग क्या कहेंगे, ये चीज़ काफ़ी माइंड में चल रही है। I don't care and muse of material का कार्ड कहते हैं कि काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक डील करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए ये एक एटीट्यूड आ सकता है, बस अब लोग कहते हैं तो कहने दो, अब परवाह नहीं है, अब नहीं ज़्यादा बॉदर करना है। देखिए I don't care का कार्ड सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा यूजुअल सस्पेक्ट the gang के कार्ड में कि आपके पीछे से लोग आपके बारे में क्या बात करेंगे, ये एक कंसर्न, ये एक फियर है और हो सकता है कि यही फियर कहीं एंड जुलाई में आप ओवरकम कर रहे हैं या फिर आपको लग रहा है कि बस बहुत हो गया लोगों के बारे में सोचना, अब नहीं उनको इतना अटेंशन देनी है, ना नहीं इतना बॉदर करना है खुद को इस चीज़ को लेकर, या फिर Partner की ही कुछ इश्यूज मसले आपको Pisces बॉदर कर रहे हैं या Partner को कर रहे हैं, तो एक ऐसी सी फीलिंग आ सकती है बस यार अब जो नखरे इन्होंने करने हैं, जो इन्होंने करना है करने दो, अब और हिम्मत नहीं है बर्दाश्त करने की, अब I don't care. तो देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब Pisces के लिए डिफर कर सकते हैं, उनके Partner के लिए डिफर कर सकते हैं। I don't care का कार्ड कहता है कि कहीं जो चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, उनको आप अपने ऊपर ज़्यादा हावी नहीं होने दे रहे हैं और बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।